आज एक बार फिन भारत की कोने कोने से हमारे दिव्य आत्माएं हमारे साथ जूट चुकी है आईए हम चलते हैं आशाम पद्मा बेहन अम शान्ती मुझे जो टापिक मिला है वो है सत्यता सत्यता के उपर कई सारे प्रसिध कहावते हैं जैसे बाबा भी बोलते न कि सच्चाई की नईयां हिलती है डूलती है लेकिन डूपती नईयां हमारा जो भारत का नैशनल एंबलम है उसमें भी लिखा हुआ है सत्यमेव ज ए 책 काईटा की भी चुपती नहीं है ये भी कहते हैं और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सच्चाई बहुत कड़वी होती है बतलब उसमें मिठास नहीं होता है और सत्यиновा की खोज में कई लोग कई लोग मतलब आगे बढ़े, मतलब सत्य क्या है, जसे कि Jesus Christ ने भी ये बात कहा है कि God is one, उन्होंने ये बात सिखाया, लेकिन उसका पड़िनाम क्या हुआ, सत्य सब के सामने रखा, लेकिन उसका पड़िनाम ये हुआ, कि उनके ही धर्मवालों ने शूली पर चड़ा दिया दूसरी बात है, सौक्रेटिस, सौक्रेटिस इतिहास का वो पहला व्यक्ति है, जिसने आत्मा का ज्यान दिया, और उन्होंने इस बात पर फोकस किया कि अपने आत्मा की उन्नती के बारे में सोचना है, लेकिन उसका भी पड़िनाम क्या हुआ कि उनको पिश विश पिला कर मार दिया गया, उसके बाद हमारी जो ये संस्था है, प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरे विश्विद्या ले, जिसकी स्थापना स्वयम सत्यम शिवम सुंदरम ने की है, सत्यता के बल पर इस यग्य की स्थापना हुई है, तो जिस यग्य की स्थापना से पहले ब लेकिन क्या हुआ, जैसे ही वे सत्य की राह पर आए, उनको भी बहुत कुछ सामना करना पड़ा, पिकेटिंग की, घेराओ किये, सब कुछ किये, लेकिन किसी को जाने ही नहीं दिया जाता था, अगर हम इतिहास पढ़े ना, प्रम्हा बाबा को जीवन को पल्टानी वाली सब कुछ हुआ, लेकिन फिर भी आज इस वर्तमान समय में एक छोटी सी संस्था इतना बड़ा वटवरिक्ष की रूप में ले लिया, जो कि 140 से भी अधिक देशों में इनके ब्रांचिस खुल गए हैं, इसी को कहते हैं सत्य की नया हिलती है, डूलती है, बहुत सारी परिस सत्य की शक्ति हैं, और परमपिता परमात्मा किवाए हैं इस धरा पर सत्य की दुनिया स्थापन करने, जिसको हम सत्य कहते हैं, सबसे पहला सत्य ग्यान उन्होंने हमें क्या दिया कि आप एक आत्मा है, आत्मा है ही संपूर्न सत्य, जब-जब हम देभान में आते हैं, तब तब हम असत्य हो जाते हैं, क्योंकि देह तो क्या है, परिवर्तन शील है, आथ्यात्मिक्ता के परिभाशा में भी कहते हैं, कि जो चीस परिवर्तन होता है, वो सत्य नहीं है, लेकिन जो चीस हमेशा हमेशा स्थाई रहती है, वही सत्य होता है, ठीक, उसी तरह बाबा हमको प अब हमारा बाबा, मीठा बाबा, बाबा कितना स्वीट है, बाबा तो हमको कडवी नहीं लगती है, बाबा तो कहते हैं, मतलब सेक्रीन से भी मीठी हूँ, बाबा कितना मीठा है, सत्यूग में जाए, सत्यूग के बारे में सोचते ही क्या होता है, मारे मुझ में पानी आ जात जो भी कर्म करते हैं, तो लोगों को कितना अच्छा लगता है, सामने वाला भी आत्मा है, मैं भी आत्मा हूँ, मैं भी प्रेम स्वरुप हूँ, भी सुख स्वरुप हूँ, कितना अच्छा लगते हैं, उस समय जो होता है आभास, तो हम कैसे कह सकते हैं, कि सत्यकरवी होती है नहीं कह सकते हैं और इसलिए बाबा को भी क्या पसंद है सचाई और सफाई और जो जितना सचाई सफाई से इस ग्यान मार्क में चलते हैं और उनको सत्यूग में भी पद उसी अनुसार मिलता है क्योंकि जो लाना है उसका basis ही है सच्चा है पवित्रता जो होता है ना पवित्रता का यह first step है मतलब पवित्रता तो एक लक्ष है लेकिन उसको उस तक पहुचने के लिए पहला लक्ष है सच्चा है और इसके उपर 11 डिसेंबर 1991 में अव्यक्त बाब दादा की एक मूरली चली थी उसमें बाबा ने कहा था सत्यता की सभ्यता ही रॉयल्टी है और उसमें भी बाबा ने बोला था कि सच्चाई आत्मा सच्चे होते हैं उसकी निशानिया क्या होगी तो पहली निशानी जो बाबा ने बताई थी कि सच्चाई जो सच्चे लोग होंगे उनके अंदर बाहर दोनों एक समान होंगे कभी कबर ऐसे होते हैं कि मेरा भाव ऐसा नहीं था लेकिन मुझ से निकल गया तो यह नहीं होता है उनका भाव जो होगा वही मुख से बोल निकलेंगे और दूसरे जो निशानी थे उन्होंने यह बताया था कि वह कभी भी किस अती प्यारे और अती मतलब किसी के भी अटेच्मेंट में नहीं आएंगे है ना उनका स्नेह सबसे होगा लेकिन अटेच्मेंट नहीं होगा और स्नेह मोह और प्रेमी दोनों में बहुत ही बड़ा फर्क है इसमें भी अगर हमको कभी विश्य मिलेगा तो हम इस पर भी जरूर चर्चा करेंगे और तीसरी जी उम्शंती आपने बहुत ही अच्छी त झाल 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 झाल